नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Atharv Verma है। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है कि जो ई कॉमर्स वेबसाइट पे जो रुद्राक्ष के रेट हैं, क्या वो जेन्युइन रेट्स हैं या फिर नहीं है। अब मैं आपको एग्जांपल से पूरा सीन समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए कोई रुद्राक्ष है एक्स मुखी, ठीक है, यहाँ मैं कोई मुखी पर्टिकुलर रुद्राक्ष की बात नहीं कर रहा हूँ, हम मान के चलते हैं कि एक्स मुखी करिए कोई रुद्राक्ष है जिसकी कीमत है बीस हज़ार रुपये, ठीक है। अब आप गए दुकानदार के पास, दुकानदार ने कहा जी ये एक्स मुखी रुद्राक्ष जो है बीस हज़ार रुपये का आएगा। आपने कहा बीस हज़ार रुपये का, इतना महंगा, रुको मैं अभी ई कॉमर्स पे चेक करता हूँ। आपने खटाखट कोई वेबसाइट पे चेक करा ई कॉमर्स की, आपने कहा दो हज़ार रुपये, ये तो बीस बता रहा है, यहाँ पे दो हज़ार रुपये। फिर आपने कहा अरे इस वेबसाइट पे दो हज़ार बता रहा है या नहीं, दूसरी वेबसाइट पे और सस्ता ही मिलेगा। आपने ऐसे पाँच छः वेबसाइट्स पे देखा और आपको अल्टीमेटली वो एक्स मुखी रुद्राक्ष नौ सौ रुपये का मिल गया किसी वेबसाइट पे, और आपने बोला अरे वाह, मैं तो जी चीटिंग होने से बच गया, मैं उस दुकानदार के हाथों लुटने से बच गया, वो मुझसे बीस हज़ार मांग रहा था इस चीज़ के, और देखो जी ऑनलाइन नौ सौ रुपये का मिल रहा है। और आपने बढ़िया खुश होके फटाफट जो है उसमें भी कूपन कोड लगा लोगों के, वो नौ सौ रुपये का रुद्राक्ष आपने सात सौ रुपये का ख़रीद लिया। अब आप मेरी बात समझना, आपने सात सौ रुपये का रुद्राक्ष ख़रीदा ऑनलाइन और मार्केट में दुकानदार बेच रहा है बीस हज़ार रुपये का। इतना बड़ा डिफरेंस नहीं आता मार्जिन में कभी भी, इतना बड़ा डिफरेंस कभी भी नहीं आएगा, ठीक है। अब हुआ क्या, जो सात सौ रुपये में आपको मिला है, अब आप बोलोगे जी नहीं, जो ऑनलाइन पे जो मैंने सात सौ रुपये में देखा ई कॉमर्स पे, उसमें सर्टिफिकेट भी है, फलाना भी है, ढिमका भी है, और जो दुकानदार दे रहा था बीस हज़ार में उसमें ही सर्टिफिकेट है, तो फिर इन दोनों में अंतर क्या हुआ? अंतर जी ये हुआ कि ये जो आपको ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट पे मिला है, या मैं सब ऑनलाइन डीलर्स को नहीं टारगेट कर रहा हूँ, मैं कुछ स्पेसिफिक वेबसाइट्स पे बता रहा हूँ जिन पे भी कुछ स्पेसिफिक डीलर्स हैं जो कस्टमर को मिसगाइड कर रहा है। मैं आज सबको टारगेट नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ उन पर्टिकुलर स्पेसिफिक लोगों को टारगेट कर रहा हूँ जो ई कॉमर्स वेबसाइट पे अपना माल बेचते हैं, गलत माल बेचते हैं, लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं। अब मेरी बात समझना आप, वो जो सात सौ रुपये में आपने एक्समुखी रुद्राक्ष खरीदा है ऑनलाइन किसी ई कॉमर्स वेबसाइट से, वो रुद्राक्ष नहीं है। सर्टिफिकेट फर्जी बन जाते हैं और उसके अंदर जो रुद्राक्ष हो वो रुद्राक्ष भी नहीं हो, भद्राक्ष हो या फिर कोई ऐसी कुछ सस्ती कॉपी हो रुद्राक्ष की, ठीक है। लेकिन जो दुकानदार आपको बेच रहा है वो बीस हज़ार रुपये का वो रुद्राक्ष ही है, ठीक है। अब दुकानदार से लेने में क्या फ़ायदा है, या फिर ऑनलाइन अगर आप किसी यूट्यूबर से ख़रीद रहे हो तो उससे लेने में क्या फ़ायदा है? देखिए दोनों ही केसेस में दुकानदार से और ऑनलाइन यूट्यूबर से लेने में ये फ़ायदा है कि यहाँ आप बात कर सकते हो सामने वाले से कि भाई साहब तुम इस एक्स मुखी रुद्राक्ष की बीस हज़ार क्यों मांग रहे हो, और ये रुद्राक्ष असली है या नकली है ये तुम मुझे बताओ। सर्टिफिकेट तो गया एक साइड अलग, हटाओ इसे, तुम बताओ कि असली है या नहीं है। तो इन दोनों ही केसेस में ऑनलाइन अगर आप किसी यूट्यूबर से खरीदना है या फिर किसी दुकानदार से खरीदना है, इन दोनों ही केसेस में आप सामने वाले व्यक्ति से बात कर सकते हैं और समझ सकते हैं कि उसे रुद्राक्ष के बारे में कितना नॉलेज है और उसकी जो चीज़ है वो कितनी ज़्यादा जेन्युइन है। हाँ, इसके बाद आप ये कर सकते हो कि आप अगर जैसे मान लो ऑनलाइन किसी यूट्यूबर से ख़रीद रहे हो तो चारों यूट्यूबर से आपने जो है रेट मंगा लिए और फिर उनमें आपने चारों से बात करी तो चारों से आपको अलग-अलग नॉलेज मिलेगी। फिर आप जब पाँचवें से ख़रीदोगे तो आप उसको नॉलेज दे पाओगे तो सामने वाला जो है डर जाएगा, पाँचवा वाला वो आपको ज़्यादा महंगा नहीं दे पाएगा और आप एक रीज़नेबल रेट में एक जेन्युइन रुद्राक्ष खरीद लोगे, ठीक है। ये आप कर सकते हो और यही सेम प्रोसीजर आप अपने सिटी में किसी भी लोकल दुकानदार के साथ भी कर सकते हो कि आप पाँच दुकानों पे गए, पाँच दुकानों पे रेट पता करें, नॉलेज ली और फिर किसी भी एक दुकान से आके ख़रीद लिया। तो यहाँ आपको गारंटी रहेगी रुद्राक्ष की, क्योंकि कल को अगर कोई चीज़ गलत होती है तो आप अपने दुकानदार को पकड़ सकते हो या फिर जिस यूट्यूबर से आपने लिया है आप उसको पकड़ सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों केसेस में जो है फ्रॉड होने के चांसेस बहुत ही कम है। लेकिन ई कॉमर्स वेबसाइट पे जाके सात सौ रुपये का रुद्राक्ष खरीद के अपने आप को होशियार समझ के, ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, ठीक है। क्योंकि आपने जिससे ख़रीदा अब आप उसको क्या पकड़ोगे? आपने तो सात सौ का ख़रीद लिया और आप खुश हुए जा रहा हो कि मैं तो कितना होशियार हूँ, बीस हज़ार का दे रहा था सात सौ में ले लिया। तो उस केस में आप कुछ नहीं कर सकते सात सौ वाले केस में। लेकिन जिस दुकानदार से, यूट्यूबर से लिया है, आप उसको फ़ोन पे बोल सकते हो, डांट सकते हो, समझा सकते हो या फिर सुना सकते हो। तो इन दोनों केसेस में ये चीज़ पॉसिबल है, ठीक है। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि अगर आप रुद्राक्ष या फिर कोई भी जेमस्टोन खरीद रहे हैं तो आप किसी ई कॉमर्स वेबसाइट से ख़रीदने की बजाय अपने सिटी में किसी दुकानदार से ख़रीदें या फिर ऑनलाइन यूट्यूब पे जो यूट्यूबर आपको बेच रहा है उससे बात करके ख़रीदें, क्योंकि इन दोनों ही केसेस में सामने वाला आपको नॉलेज दे पाएगा और आपको अपने साइड से गारंटी दे पाएगा कि मैं जो चीज़ दे रहा हूँ वो जेन्युइन है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए ऑफर स्टॉक के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.